हेलो दोस्तों, tayarikarlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने जा रहे हैं हिंदी साहित्य का practice set 26। जैसा कि पिछली वीडियोस में हमने 1 से 25 तक के सेट देख लिए थे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और tayarikarlo के साथ तैयारी करते रहें। दोस्तों, यदि आप हिंदी साहित्य या hindivyakaran और हिंदी गद्य विधाओं पर वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। ये वीडियो सभी गवर्नमेंट प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हर वीडियो के अंत में हम आपसे एक सवाल पूछते हैं जिसका जवाब आप बखूबी हमें हर बार देते हैं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहें। पहला सवाल है, छड़ बोले कड़ मुस्काए रिपोर्ताज किनका रिपोर्ताज है? ऑप्शन है ए कन्हैयालाल मिश्र जी का, ऑप्शन बी धर्मवीर भारती का, ऑप्शन सी उपेंद्र नाथ अश्क का, या फिर ऑप्शन डी राम कुमार वर्मा जी का। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कन्हैयालाल मिश्र जी का है। दोस्तों, यह सवाल हमने पिछले सेट में आपसे पूछा था जिसका जवाब आपने बिल्कुल सही दिया था। अगला प्रश्न है, विद्या वाचस्पति का संस्मरण है। ऑप्शन ए मैं इनका ऋणी हूँ, ऑप्शन बी हम इनके ऋणी हैं, ऑप्शन सी उपेंद्र नाथ अश्क, या फिर ऑप्शन डी राम कुमार वर्मा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मैं इनका ऋणी हूँ। अगला प्रश्न है, इनमें से प्रवासी हिंदी लेखिका हैं। प्रवासी हिंदी लेखिका option A Usha Priyamvada, option C B Mannu Bhandari, option C Alka Saraogi, या फिर ऑप्शन डी मैत्रेयी पुष्पा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उषा प्रियंवदा। अगला प्रश्न है, गिरी गिरा अर्थ जल विचि सम कहियत भिन्न न भिन्न यहाँ, विचि का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए तरंग, ऑप्शन बी मध्य, ऑप्शन सी बिच्छू, या फिर ऑप्शन डी कुछ नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तरंग। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषी क्षेत्र, हिंदी भाषी क्षेत्र से प्रकाशित प्रथम पत्रिका थी। ऑप्शन ए बनारस पत्रिका, ऑप्शन बी सुधावर्षण पत्रिका, ऑप्शन सी उतंड मार्तंड, या फिर ऑप्शन डी प्रजा मित्र। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बनारस, हिंदी भाषी क्षेत्र से प्रकाशित प्रथम पत्रिका। अगला प्रश्न है, कमलेश्वर द्वारा रचित डायरी है, कौन सी है? ऑप्शन ए क्या खोया क्या पाया, ऑप्शन बी आते जाते दिन, ऑप्शन सी देश देशांतर, या फिर ऑप्शन डी अकेला मेला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी देश देशांतर। अगला प्रश्न है, शेष स्मृतियां, शेष स्मृतियां रचना है, किसकी रचना है? ऑप्शन ए माखनलाल चतुर्वेदी की, बी उग्र की, सी रघुवीर सहाय की या फिर ऑप्शन डी दिनकर की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रघुवीर सहाय जी की है। अगला प्रश्न है, प्रथम रिपोर्ताज लक्ष्मीपुर कौन सी पत्रिका में प्रकाशित है? कौन सी पत्रिका में? ऑप्शन ए सरस्वती पत्रिका, ऑप्शन बी रूपाभ पत्रिका, सी हंस पत्रिका या फिर डी प्रभा पत्रिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रूपाभ पत्रिका। अगला प्रश्न है, उपन्यास यमद्वीप, तीसरी ताली, किन्नर कथा और गुलाम मंडी का विषय है, क्या है? ऑप्शन ए किसान, बी जानवर, सी आम आदमी या फिर ऑप्शन डी किन्नर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी किन्नर। अगला प्रश्न है, मानस के चार घाटों में से नहीं है, कौन सा घाट नहीं है? ऑप्शन ए ज्ञान घाट, बी बुद्धि घाट, सी कर्म घाट या फिर ऑप्शन डी परंपरित घाट। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बुद्धि घाट नहीं है। अगला प्रश्न है, शिवमंगल सिंह सुमन, शिवमंगल सिंह सुमन को उन्नीस सौ तिरानवे में कौन सा पुरस्कार मिला? ऑप्शन ए देव पुरस्कार, बी सोवियत लैंड पुरस्कार, सी भारत भारती पुरस्कार या फिर ऑप्शन डी साहित्य अकादमी पुरस्कार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भारत भारती पुरस्कार। अगला प्रश्न है, पांडेय बेचन शर्मा उग्र, पांडेय बेचन शर्मा उग्र का पत्र संग्रह है, कौन सा है? ऑप्शन ए फाइल और प्रोफाइल, ऑप्शन बी चिट्ठी पत्री, ऑप्शन सी पत्र या फिर ऑप्शन डी मनोहर पत्र। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए फाइल और प्रोफाइल। अगला प्रश्न है, त्रिलोचन का मूल नाम क्या है? ऑप्शन है A Vaidyanath Mishra, option B Hanuman Prasad, option C Vasudev Singh या फिर ऑप्शन डी राम सहाय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वासुदेव सिंह। अगला प्रश्न है, नागार्जुन की कविताओं को नुक्कड़ कविता, नुक्कड़ कविता की संज्ञा दी है, किसने दी है? ऑप्शन ए रामचंद्र शुक्ल ने, ऑप्शन बी नगेंद्र ने, ऑप्शन सी गणपति चंद्रगुप्त ने, सी बच्चन सिंह ने या फिर डी गणपति चंद्रगुप्त ने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बच्चन सिंह ने। अगला प्रश्न है, किस पत्रिका ने सूर्यकांत त्रिपाठी को किस पत्रिका ने सूर्यकांत त्रिपाठी को निराला नाम दिया? Option A Matwala, B Prabha, C Pratap या फिर ऑप्शन डी सुधा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मतवाला पत्रिका। अगला प्रश्न है, निराला रचनावली कितने खंडों में प्रकाशित हुई है? कितने खंडों में? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी आठ या फिर ऑप्शन डी नौ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आठ खंडों में। अगला प्रश्न है, आत्मनिरीक्षण के लेखक हैं कौन है? Option A Viyogi Hari, option B Gulab Rai, option C Haribhau Upadhyay या फिर ऑप्शन डी सेठ गोविंद दास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सेठ गोविंद दास जी हैं। अगला प्रश्न है, आज़ादी के बाद का प्रेमचंद किसे कहा गया है? ऑप्शन है ए धर्मवीर भारती को, ऑप्शन सी बी फणीश्वरनाथ रेणु को, ऑप्शन सी राम वृक्ष बेनीपुरी को या फिर डी कमलेश्वर को। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फणीश्वरनाथ रेणु को।
अगला प्रश्न है, शुक्ल ने adhunik kal का प्रारंभ किस सन से माना है? किस सन से माना है? ऑप्शन ए 1900 से, ऑप्शन बी अठारह से, सी 1843 से या फिर डी 1850 से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 1900 से।
अगला प्रश्न है, छायावाद की समर्थक पत्रिका थी कौन सी पत्रिका थी? Option A Sudha, option B Madhuri, option C Hans या फिर ऑप्शन डी सरस्वती। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी माधुरी। अगला प्रश्न है, अब तुमसे रुखसत होता हूँ, आओ संभालो साजे गजल, नए तराने छेड़ो, मेरे नगमों को नींद आती है, पंक्ति है किसकी पंक्ति है? ऑप्शन है A Gorakhpuri, option B Bachchan ji की, ऑप्शन सी निराला जी की या फिर ऑप्शन डी पंत की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गोरखपुरी की है। अगला प्रश्न है, संस्कृति संस्कृति पत्रिका के संपादक हैं कौन है? ऑप्शन है A Umashankar Joshi, option B Firaq Gorakhpuri, option C Bachchan Singh या फिर ऑप्शन डी निराला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उमाशंकर जोशी जी हैं। अगला प्रश्न है, दारिद दसानन दबाई दुनी दीन बंधु पंक्ति में तुलसी ने गरीब की उपमा किससे की है? ऑप्शन है ए दशा से, ऑप्शन बी रावण से, ऑप्शन सी दुख से या फिर ऑप्शन डी कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रावण से की है। अगला प्रश्न है, चतुरी चमार किनकी रचना है? चतुरी चमार किसकी रचना है? ऑप्शन ए निराला जी की, बी बच्चन की, सी पंत की या फिर ऑप्शन डी मुक्तिबोध की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए निराला जी की है। अगला प्रश्न है, धर्मवीर भारती का उपन्यास गुनाहों का देवता मूलतः है क्या है? ऑप्शन ए प्रायश्चित कथा, ऑप्शन बी व्यंग चित्र, ऑप्शन सी भाव प्रवण प्रेम कथा या फिर ऑप्शन डी फंतासी कथा, फंटेसी जिसे बोलते हैं। ऑप्शन इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भाव प्रवण प्रेम कथा है। अगला प्रश्न है, दशरथ विलाप कविता के लेखक कौन है? Option A Badri Narayan Chaudhary, option B Maithili Sharan Gupt, option C Bharatendu Harishchandra या फिर ऑप्शन डी अंबिका दत्त व्यास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला प्रश्न है, उमाशंकर जोशी जी का जन्म हुआ कब हुआ? ऑप्शन ए 1911, बी 1912, सी 1913 या फिर डी 1914। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 1911 में। अगला प्रश्न है, फणीश्वर नाथ रेणु का संस्मरण नहीं है, निम्न में से कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए पंचलाइट, बी वन तुलसी की गंध, सी श्रुत अश्रुत पूर्व या फिर ऑप्शन डी तोतपुर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पंचलाइट। अगला प्रश्न है, फिराक गोरखपुरी का मूल नाम क्या है? Option A Firaq, option B Gorakhpuri, option C Raghupati Sahay या फिर ऑप्शन डी रघुवीर सहाय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रघुपति सहाय। अगला प्रश्न है, रुबाई क्या है? रुबाई से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए हिंदी का छंद है, ऑप्शन बी फारसी का छंद है, ऑप्शन सी उर्दू का छंद है या फिर ऑप्शन डी उर्दू शेरा उर्दू शेर शेरो है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फारसी का छंद है। अगला प्रश्न है, गोरखपुरी का जन्म हुआ, फिराक गोरखपुरी का जन्म कब हुआ? ऑप्शन ए अट्ठारह सौ पंचानवे, बी अट्ठारह सौ छियानवे, सी अट्ठारह सौ सत्तानवे या फिर डी अट्ठारह सौ अट्ठानवे। सही उत्तर है ऑप्शन बी अट्ठारह सौ छियानवे।
अगला प्रश्न है, गोरखपुरी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। ऑप्शन ए गुले नगमा के लिए, बी बज़्म ज़िंदगी के लिए, सी रंगे शायरी के लिए या फिर डी कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गुले नगमा के लिए मिला। अगला प्रश्न है, नई कहानी की भूमिका पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन है A Namvar Singh, option B Kamleshwar, option C Rajendra Yadav या फिर ऑप्शन डी नगेंद्र। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कमलेश्वर जी हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिवाद छायावाद की भस्म से पैदा नहीं हुआ, वह उसके यौवन का गला घोटकर ही उठ खड़ा हुआ है। यह कथन किस आलोचक का है? प्रस्तुत कथन के आलोचक कौन है? Option A doctor Nagendra, B Namvar Singh, C Nand Dulare Vajpayee या फिर ऑप्शन डी रामविलास शर्मा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नंद दुलारे वाजपेयी जी का कथन है। अगला प्रश्न है, हिंदी में संस्मरण साहित्य के, हिंदी में संस्मरण साहित्य के प्रवर्तक माने जाते हैं। Option A Banarsi Das Chaturvedi, option B Mahadevi Verma, option C Pandit Padam Singh Sharma या फिर ऑप्शन डी बाल मुकुंद गुप्त। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पंडित पदम सिंह शर्मा जी हैं। अगला प्रश्न है, आत्माभिव्यक्ति की वह मूल तत्व है जिसके कारण कोई व्यक्ति साहित्यकार और उसकी कृति साहित्य बन पाती है। Option A Shukla, B Pant, C Nagendra या फिर डी हजारी प्रसाद द्विवेदी। किसका कथन है? ऑप्शन, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नगेंद्र का। अगला प्रश्न है, अपने अपने राम उपन्यास के लेखक कौन है? Option A Giriraj, option Kishore, option B Bhagwan Singh, option C Lakshmi Narayan Lal या फिर ऑप्शन डी नरेंद्र कोहली। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भगवान सिंह। अगला प्रश्न है, जागृत युग के स्वप्न फूलों से नहीं चिंगारियों से सजाए जाते हैं, किस कवि की पंक्ति है? ऑप्शन है ए पंत जी की, ऑप्शन बी बच्चन जी की, ऑप्शन सी दिनकर की या फिर ऑप्शन डी प्रसाद की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दिनकर जी की है। अगला प्रश्न है, किसके निबंधों को आचार्य शुक्ल ने बातों का संग्रह कहकर उनके प्रति अन्याय किया है? ऑप्शन है ए बालमुकुंद गुप्त के, ऑप्शन बी महावीर प्रसाद द्विवेदी के, ऑप्शन सी बाल कृष्ण भट्ट के या फिर ऑप्शन डी प्रताप नारायण मिश्र के। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के। अगला प्रश्न है, ब्रज की लता पता मोही कीजय पंक्ति है, प्रस्तुत पंक्ति किसकी है? ऑप्शन ए रहीम की, बी रत्नाकर की, सी भारतेंदु की या फिर ऑप्शन डी भट्ट जी की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रत्नाकर जी की है। दोस्तों आज का सवाल है, रस प्रबोध पुस्तक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है A Matiram, option B Alam, C Bodha या फिर ऑप्शन डी रसलीन। अगर दोस्तों आपको इसका सही उत्तर पता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपना जवाब कमेंट कर दीजिए। दोस्तों आप हमें सजेशंस देते रहिए, आपके सजेशंस पर हम बहुत ही अच्छे तरीके से काम करने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें tayarikarlo चैनल को। दोस्तों अगर आप हिंदी साहित्य से संबंधित तैयारी करते हैं तो यह चैनल आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Thank you for watching this video.